एलवाइज मैं गुर्वित और आज की इस वीडियो का आप बिल्कुल भी एस्टेक मत कीज़ेगा क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बनाने वाले स्ट्रीडियो लाइट जी आज दो स्ट्रीडियो लाइट एस्टिडियो लाइट जो है आपने किसी यूटिवर के पास देखा होगा या फिल जब आप फोतों की चाने जाते हैं तो वहाँ पे आपने देखा ही होगा लेकिन वो जो होता है बहुत ही मेहगा होता है लेकिन आज की इस वीडियो में हम जो है बनाने वाले हैं नोइस्ट से नोइस्ट प्राइज में श्टीडियू लाइट, तो दोस्तो श्टीडियू लाइट बनाने के लिए हमें जरुत होगी इसकोट की, इसे हमको इस सेप में काट लेनी है और इसका हमने किस तरह से माप लिया है वो आपको डिस्किप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और इस तरह का जो है हमें चार सेप बना लेनी अब लाइट की इंटेंसिटी को बढ़ाने के लिए हम एलमुनियम फॉइल का यूज करेंगे अब इससे हमें एक दूसरे से चिपका देंगे तो आप देखिए इस्टीडियो लाइट बनाने के लिए यह हमारा तयार हो चुका है अब कुछ करना यह है कि हमारे जो यहाँ पे है शुइच सेट करेंगे या और जो इसमें समाल लएगा वह सेट करेंगे उसके बाद हमारा इस टीडियो लाइट बनके तयार हो जाएगा तो चलिए इसको करते हैं और गाइस देख सकते हैं यहाँ पे हमने यह बॉक्स बनाय सब्सक्राइब बढ़िए कि की इससे एक चोटा यह लेने ना है जिसमें होल्डर एक ऍिए करना है उसकेबाद आप को ल險 करना यह है कि यह पे यह हमको सेट करना इven यह है यह वह है वक्त ए श्टेम लीतूत वाध रियार होगा कर दो कर दो तो गाइज देख सकते हैं आप यह कुछ इस तरह से बना हुआ है अब करना है इसे एक लुक देने के लिए क्या करना इसके उफर ब्लैक पेपर चिपका देना ताकि एक लुक आजाए इस्टीडियो लाइट की तरहाई देखे तो गाइज अब करना कुछ ही है कि इसमें हम य यह जो है ब्लैक पेपर आसता है यह आपको मार्केट में कहीं भी मिल जाएगा आज इसली एवलेवल होता है हर एक मार्केट में अब इसको एक लुक देने के लिए इसको हम पूरे चिपका लेंगे इसको पर और देखेगा इसमें देखने में क्या चवरदर्स लुक गया इसका तो गाइज हमारा जो इस्ट्यू लाइट है बनके तयार हो गया है और आप देख सकते हैं कि बिना इस्ट्यू लाइट का कुछ ऐसा दिख रहा है और अगर इस्ट्यू लाइट को हम जलाते तो कुछ ऐसा होता है देख सकते हैं अब कितना अज़क लग रहा है और गाइज आप अब लोगों कि यह बना दाते हैं तो दो बनाए situated लाइट प्रफिक जाध तो इससे उतना अच्छा नहीं आ रहा है और दो रहेगा तो दोनों साइड से और अच्छा होगा और दिखाते हैं आपको उन इसमें क्या-क्या चीज का यूज किया है तो इसे जो है हमें 45 एंगल में सेट करना रहता है ताकि अच्छा लाइट लाएट तो देख सकते ये किस तरह से है देखिए अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे है तो आपसे थोड़ी से रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को लाइक कर दें और चेनल पे नए है तो चेनल को जरुख से जरुख सब्सक्राइब करने और मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के